सो हे गाइज, आज का वीडियो का कमेंट है यहाँ पर मोनू के आर के तरफ से। यहाँ पर इनका कमेंट है कि hello brother, Ahuja S S A दो सौ पचास एम्पलीफायर पे कितने साठ वाट का या फिर चालीस वाट का यूनिट लगेगा। एंड यहाँ पर इनका ये कहना है कि आठ ओम और चार ओम पे कितना यूनिट लगाएंगे एंड प्राइस एम्पलीफायर का और यूनिट का प्राइस कितना पड़ेगा। एंड यहाँ पर बोले हैं कि प्लीज़ ब्रो एक वीडियो अपलोड करो, मुझे लेना है, एक आप ही सही बताते हैं ब्रो, तो thank you इसके लिए। तो चलिए आज के वीडियो में यही हम बात करने वाले हैं कि Ahuja ssa250m, जैसे कि यहाँ पर आप एम्पलीफायर देख सकते हैं, आहूजा का एम्पलीफायर है, 250 वाट का एम्पलीफायर है, जो कि काफ़ी तगड़ा एम्पलीफायर, जैसे कि आप जानते ही हैं कि आहूजा का एम्पलीफायर काफ़ी तगड़ा होता है। तो यहाँ पर हम बात करेंगे कि जो आपका driver unit है उसको आपको किस में चलाना है, चार ओम या फिर आठ ओम में, तो ये मैं आपको बताने वाला हूँ। एंड साथ ही साथ आपको बताऊंगा कि आहूजा का जो एम्पलीफायर है ये ढाई सौ वाट का, इसका प्राइस कितना होगा, और driver unit का चालीस वाट का जो या फिर साठ वाट का जो आप अगर ले रहे हैं तो उसका प्राइस कितना होगा। तो चलिए वीडियो शुरू कर लेते हैं। तो Video ko like jarur करिएगा, शेयर करिएगा अपने दोस्तों के साथ, और चैनल में अगर अभी तक नए हैं तो subscribe जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि मैं ऐसे ही वीडियो अपलोड करता हूं इस चैनल में। तो चलिए बात कर लेते हैं Ahuja ssa250m के बारे में। तो यहाँ पर मैं एक छोटी सी जो है आपको स्पेसिफिकेशन बताना चाहता हूँ कि आपको जो है कुछ हेल्प हो सके, क्योंकि मैंने जो है Ahuja ssa250m के ऊपर ऑलरेडी फुल डिटेल्स के साथ वीडियो बना चुका हूँ। अगर आपको वो वीडियो देखना है तो आप डिस्क्रिप्शन में जाइए, वहाँ से आप सबसे ऊपर में आपको लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप उस वीडियो को चेकआउट कर सकते हैं। उसमें आपको सारा डाउट क्लियर हो जाएगा, स्पीकर कितने उस आपको लगाने हैं वो सारी चीज़ आपको उसमें बताए गए हैं। तो चलिए बात करते हैं इस वीडियो में। तो यहाँ पर 250 वाट का आरएमएस पावर आपको मिल जाता है, जो कि 250 वाट का एम्पलीफायर है आहूजा का। एंड अब बात करते हैं इसमें मैक्सिमम पावर, मतलब कि यहाँ पर हम ज़्यादा से ज़्यादा इसमें कितना लोड डाल सकते हैं। तो आहूजा का जो कंपनी है ये बोलती है 300 वाट का मैक्सिमम पावर आप इसमें डाल सकते हैं, लेकिन थोड़ा बहुत अगर आपको ज़्यादा भी आप इसमें डाल देते हैं तो कोई दिक्कत नहीं आने वाले, मतलब नहीं आएगी, क्योंकि जो आहूजा का एम्पलीफायर है ये काफ़ी तगड़ा होता है और काफ़ी मतलब जो है रफ एंड टफ आप यूज़ कर सकते हैं। अब बात करते हैं स्पीकर आउटपुट के लिए, जैसे कि आप इसमें स्पीकर या फिर हॉर्न driver unit के लिए आपको क्या-क्या आउटपुट यहाँ पर आपको मिल जाते हैं। तो आपको चार ओम का यहाँ पर ऑप्शन मिलेगा और आठ ओम का ऑप्शन मिलेगा, और कॉमन का ऑप्शन तो मिलता ही है सभी एम्पलीफायर में। मतलब कि यहाँ पर चार ओम और आठ ओम का ऑप्शन मिल जाएगा, और आपको मिलेगा कॉमन सत्तर वोल्ट एंड सौ वोल्ट का यहाँ पर आपको लाइन आउटपुट मिल जाएगा। अब बात करते हैं, पहले मैं आपको ये डाउट क्लियर कर दूं कि आपको जो है driver unit किस में चलाना है। तो गाइस अगर आप जानते हैं तो सही बात है, अगर नहीं जानते तो आप देख लीजिए, मतलब सुन लीजिए। यहाँ पर driver unit अगर आप चलाते हैं आहूजा का, जैसे कि जो आपका सौ वोल्ट लाइन में आता है उस टाइप का अगर आहूजा का, जैसे कि आप यहाँ पर स्क्रीन में देख सकते हैं, इसका मॉडल नंबर भी आपको बता दूं, ए यू चालीस या फिर ए यू चालीस मतलब कि साठ एक्स टी या फिर पचास एक्स टी करके जो आते हैं, उस टाइप के अगर आपके पास Ahuja driver unit है चालीस वाट या फिर पैंतालीस या फिर पचास वाट का है या फिर साठ वाट का है, तो उस उस टाइप का जो आपका रहता है उसको आपको लगाना है कॉमन और सौ वोल्ट लाइन आउटपुट में आपको लगाना है, ना कि आपको चार ओम और आठ ओम में लगाना है। चार ओम और आठ ओम में आपका स्पीकर लगता है। अब बात करते हैं एम्पलीफायर के वेट के बारे में, तो सोलह के जी मतलब कि सोलह के जी का एम्पलीफायर है आपका और पावर सप्लाई आपको देना है इसमें एसी करंट जो कि आप जानते हैं 220 वोल्ट के करीबन आपको देना है इसमें। अगर आप इसको कार बैटरी से चलाना चाहते हैं तो उससे भी आप चल जाएगा इसमें, जो कि आपको 12 वोल्ट का दो बैटरी लेना पड़ेगा। अब बात करते हैं इसका प्राइस के बारे में। जैसे कि एम्पलीफायर 250 वाट का एम्पलीफायर है, इसका प्राइस लगभग चौदह हज़ार के आसपास आपको पड़ जाएगा। मार्केट में जो है कम ज़्यादा हो सकता है, ये मैं आपको एक आइडिया बता देता हूँ सभी वीडियो में। अब बात करते हैं यहाँ पर ड्राइवर driver unit के बारे में। जैसे कि यहाँ पर आहूजा का जो है यूनिट है, जैसे कि हम इसको हॉर्न भी बोलते हैं, तो यहाँ पर driver unit यहाँ पर आपको इसका मॉडल नंबर है ए यू चालीस। इसका प्राइस मैं आपको बता दूँ ग्यारह सौ के आसपास जो है प्राइस इसका पड़ सकता है, मार्केट में ऊपर नीचे हो सकता है, ये मैं आपको एक थोड़ा सा आइडिया बता देता हूँ। अब बात करते हैं इसको जो है कैसे यूज़ करना है और हम इसमें इस एम्पलीफायर में कितना हॉर्न चला सकते हैं। तो यहाँ पर पहले मैं ये बता दूं आपको कि आप इसको कितने वाटेज में यूज़ कर रहे हैं। जैसे कि 40 वाट के अगर 40 वाट का हॉर्न है, driver unit अगर आपका 40 वाट का है, अगर आप उसको 40 वाट फुल में अगर आप इसको रखते हैं तो आप इसमें लगभग आठ हॉर्न यूज़ कर सकते हैं, छः से आठ हॉर्न यूज़ कर सकते हैं। अगर आप उसको 20 वाट या फिर 30 वाट में रखते हैं तो आप इसमें 10 हॉर्न चला सकते हैं। अगर आपको आप उस अब अगर उसको आप और कम कर देते हैं, मतलब कि 20 वाट में अगर आप इसको यूज़ करते हैं तो आप इसमें 15 driver unit आप चला सकते हैं। तो आपका जो है driver unit के ऊपर डिपेंड करता है कि आप उसको कितने वाटेज में यूज़ कर रहे हैं, उसी हिसाब से आपको लगभग 300 वाट के आसपास आपको लोड बनाना है। अगर आपके पास 6 हो, 8 हो, 10 हो, 300 वाट के आसपास आप जो है लोड आप बनाइए और driver unit आप चला सकते हैं। अगर आपको कम चलाना है एक या फिर दो, तो भी आप चला सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं आएगी। और आपको कनेक्शन करना है कॉमन और 100 वोल्ट में आपको कनेक्शन कर देना है। I hope आपको वीडियो काफ़ी अच्छा लगा होगा और वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए अपने दोस्तों के साथ। चैनल में पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि ऐसे वीडियो आपको मिलेगा इस चैनल में सारा चीज़ इन्फॉर्मेशन के साथ, प्राइस से रिलेटेड सारा चीज़ आपको डाउट क्लियर हो जाएगा। तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, बेल आइकन को ऑल में सेट कर लीजिएगा, मैं जब भी वीडियो अपलोड करूँ तो आपके पास नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। कमेंट करते जाएगा वीडियो कैसा लगा, वीडियो किस टॉपिक पर चाहिए, या फिर कोई जो है मिस्टेक हो गई हो तो वो भी आप कमेंट में बता सकते हैं, या फिर कोई सवाल या फिर कोई क्वेश्चन हो वो भी आप कमेंट जरूर करिएगा। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।